नमस्कार मुप्रिया बिहारी न्यूज में आपका स्वागत है खबरों की तरफ बढ़ने से पहले एक नज़र सुर्खियों पर बिहार में कोरोना के मामलों ने फिर से बढ़ाई चुन्ता आईजी आएमस में जल्द होगी जीनोम सिक्वेंसिंग टेस्ट की ववस्ता पंकस्रुपाथे की मांग भोजपूरी संस्कृति को पारंपरिक स्वरूप में करे प्रसारित उत्तर बिहार के लोगों का पटना आना जाना अब होगा असान पंकस्रुपाथे की मांग भोजपूरी संस्कृति को पारंपरिक स्वरूप में करे प्रसारित बिहार से निकले अभिनेता पंकस्रुपाथी आज किसी भी परिच्वे के मोहताज नहीं है क्योंकि अभिने की दुनिया में पंकच ने खूब नाम कवाया है इतना ही नहीं बड़े शहर में ये बड़ा मुकाम हासल करने के बावजूद पंकच बिहार को लेकर कुछ ना कुछ जरूर करते रहते हैं जोसे बिहार का मान देश भर में बढ़ता रहे इसी कड़ी में पंकच ने भोजपुरी संस्कृती को आगे बढ़ानी की बात कही है जोसके तहट इंडिया इंटिनाशनल सेंटर नई दिली के कमला देवी कॉंपलेक्स में बिहार टूरिजम लिमिटेड धनू बिहार और इंडिया इंटिनाशनल सेंटर की तरफ से इंट्रोड़क्शन ओफ भोजपुरी और इट्स सिविलाइजेशन विशे पर एक संग भुष्टी के आयो जिन के दौरान हभिनेता पंकस रुपाथी ने ऑनलाइन कारिक्रम से जुड़कर भोजपुरी के कला रूप और संस्कृति को इसके पॉपलर इमिज से बाहर पारंपरिक और वास्तविक स्वरूप में प्रसारत किया जाने की जरूरत बताई है पटना के महावीर मंदर ने राम मंदर निर्मान के लिए किया दान अर्सो बाद राम मंदर के निर्मान का रास्ता साफ हुआ है यही कारण है कि राम भक्तों को अब बेसबरी से अपने राम लला के मंदर का इंतजार है और दूसरे तरफ राम मंदिर का निर्मान भी जोर शोर से किया जा रहा है जिसके लिए ही पटना के महावीर मंदिर ने भी दान किया है मिली जानकारी के निसार अयोधिया में श्री राम जन्मभूमी पर राम लला का विराट मंदिर बनाने के लिए पटना के महावीर मंदिर द्वारा दो करोर रुपे की दूसरी किष्ट तश्रनिवार को भेट की गई जिसकों की महावीर मंदिर नियास के सचिफ आचारे किषोर कुनाल ने अयोधिया में श्री राम जन्मभूमी तीर्थ शेत्र के सचिफ चंपतरोय को दो करोर रुपे का चेक सौपा हाला कि पहला मौका नहीं है जब महावीर मंदिर ने करोर रुपे दान किये हो इसे पहले भी पिछले साल 2 अपरेल को राम नवमी के दिन महावीर मंदिर नियास की तरफ से राम मंदिर निर्मान के लिए 2 करोर रुपे की पहली किष्ट भेट की गई थी बिहार में कोरोना के मामलों ने फिर से बढ़ाई चिंता बिहार में कोरोना के मामलों ने एक बार फिर से डराना शुरू कर दिया है बीतेक उस दुनों से आ रहे हैं मामले इसी ओर इशारा कर रहे हैं कि कहीं न कहीं भूल हो रही है और इससे सबसे बुरा हाल राजधानी पटना का है क्योंकि समूचे बिहार में जो तरे मामले आ रहे हैं उसमें सबसे ज्यादा पटना में कोविड सेंटर बनाने की तयारी हो रही है पार्टले पुत्र स्पोर्ट्स कॉंपलेक्स में 110 बेड का स्पताल बनाने जाने की तयारी हो रही है साथी सडकों पर बना मास के घूमने वालों पर भी सकती दिखाई जाएगी आपकी जानकारी के लिया को बता दे कोरोना की तीसरी लहर की संभावना को देखते वे प्रशासनिक सर पर आवश्यक विवस्था सुरेशित कराने के लिए श्रनिवार को जुलाधिकारी ने वरिये अधिकारियों के साथ बैठक की थी और साथ ही जुलाधिकारी ने इस दौरान कहा कि अभी घबराने जैसे स्थिती नहीं है जिसे की पटना आगबन आसान हो जाएगा, करीब 100 इंजीनियर, सुपरवाइजर और 1000 कर्मियों को लगा कर काम में तेजी लाई गई है 46 पायो वाले स्पुल के 26 पायो का सुपर स्ट्रॉक्चर जंग रोधी स्टील से तयार किया गया है 13 स्पैन पर स्लैब भी रखा जा चुका है, अगले महीने से नवद निर्मित पुर्वी लेन के पिछले हिसे का काम पूरा हो जाएगा इसके साथ ही सेतु डिविशन के अधिकारिक सूट्रो की माने, तो मई 2022 में गांथी सेतु के पुर्वी लेन पर वाहनों का परिचालन शुरू हो जाएगा हाला कि हकाम मार्श 2022 तक पूरा किया जाना था, लेकिन बारिज जल जमाव के कारण यह पूरा नहीं हो पाया और इसमें देरी आई है बिहार में पंचायच चुनाव के बाद 18 दिसंबर के बाद इन चुनावों की है तैयारी बिहार में पंचायती चुनाव का समापन आज हो जाएगा जिसके तहत 11 वेचरन के तहत ही वोटिंग का काम होगा जिसके बाद ही अब बिहार में उपमुख्या, उपसरपंच, प्रमुख और जिप अध्यक्ष का चुनाव होने वाला है राज्यो निर्वाच चुनाव की तर जिसके बाद ही अपंचायती राज के नर्वाचित प्रतनेधियो द्वारा अपने बीच से और प्रत्यक्ष नर्वाचन के माध्यम से उपमुख्या, उपसरपंच, प्रमुख, जिलाध्यक्ष और जिलापरसत के उपाध्यक्ष का चुनाव किया जाना है विहार में अभी दिगरी की गिरावट दर्श की गई है, इसका प्रभाव पटना गया भागरपुर और मुजफरपुर सहित बिहार के अधिकतर जिलों में दिख रहा है, मौसम विज्यान केंदर पटना से प्राप्त जुआनकारी के अनसार प्रदेश में पच्छवा हवा आठ से दस किलोम पर लगे लगाम के बाद अब भीहार में धीरे-धीरे बालु खननन का काम बढ़ता जा रहा है, इस सब्कूर हो सकेगी, सूत्रों के अनसार सभी 150 बालु घातो की परियावर निए स्विकृती पहले से ही मिल गई है, IJIMS में जल्द होगी जिनोम सिक्वेंसिंग टेस्ट की ववस्था देश बर के कई राजो में कोरोना के नई वेरियंट ओमिक्रॉन के मामलों की पुष्टी हुई है हाला कि विहार में अब तक एक भी ऐसे मरीज की पुष्टी नहीं हुई है लेकिन दिली समेट अनिराजों में मिले मामलों की बार विहार में भी अलर्ट है यही कारण है कि विहार में जिनोम सिक्वेंसिंग को लेकर लगातार प्रयास किया जा रहे है इसी कड़ी में अब IJIMS में जिनोम सांपल की जाच की ववस्थास सरकारने की है इसको लेकर 30 लाग की राशी उपलब्ध कराए गई है ऐसे में अब जलदी आई जाएमस में ओमिक्रोन की जाच शुरू हो जाएगी बहार में आ रही है लेकिन इसी बीच बीते दिन बहार के कलउटे मौके पर पहँचे और बाग़िन के शुरुक्षित पाई जाने की जानकारी देते वे कहा है कि दो दिन पहले बाग़िन के जान जाने की संभावना है भाजपा जदियू में मत्मेद विपक्ष हमलावर निदियायो के रिपोर्ट ने बिहार के हालात की सच्चाई बया कर दी है जिसके बाद से बिहार के NDA सरकार के विकास के दावे धरे के धरे नजर आ रहे हैं इसी बीच CHG के रिपोर्ट के मताबिक बिहार में दो लाख करोर रुपे के खर्श के बारे में कोई जानकारी अब तक निकल कर के नहीं सामने आई है विपक्ष का दावा है कि दोनों दल के बीच कुछ भी ठीक नहीं है और यह डबल नहीं बलकी ट्रबल इंजन की सरकार है जो बिहार को बरबादी के रास्ते पर ले जा रहा है इन सब की बीच पुर्विधायक और राजुत के प्रदेश प्रवक्त अश्रक्ति सिंग यादव ने कहा है कि भाजपा और जद्यू मिलकर बिहार को बरबाद कर रहे हैं यही वज़ो है कि हम इसे डबल नहीं बलकी ट्रबल इंजन सरकार कहते हैं ज़दियू में शामिल होंगे सदारां सिंग के बेटे कॉंग्रेस की सदारां सिंग आज इस दुनिया में नहीं है लेकिन उन्होंने अपने जीतेजी पार्टी की खूब से वाखी लेकिन उनके आखिरे दullenों में काॉंग्रेस पलत कर भी उनकी हालचाल को जाने नहीं आई जिसकी कारण ही सदारन सिंग का परिवार काफी आहत हुआ था यही कारण है कि सदारन सिंग के परिवार का जगाव अब जदियों की तरफ हो रहा है मिली जानकारी के अनुसार मुख्यमंत्री नितीश कुमार के काम से प्रभावित होकर शभानन सिंग ने जद्यू में आने का फैसला किया है स्पेशल स्टेटस की मांग पर बट गई नितीश सरकार बिहार को विशेश राज्य का दर्जा दिये जाने की मांग कई सालों से होती आई है खासकर नितीश सरकार की यह मांग तो रही है कि बिहार को विशेश राज्य का दर्जा मिले लेकिन अब इस मांग में एक नया मोरा गया है क्योंकि अब तक यही जो देखा जा रहा था कि नितीश सरकार में शौमिल हर कोई बिहार को विशेश राजी का दर्ज़ा देने की मांग कर रहा था लेकिन अब जिप्टी सीएम के विचार इसे ठीक उलट है प्रदेश की डिप्टी सीएम रेडु देवी ने कहा है कि केंदर सरकार ने विशेश राजी के दर्ज़ा से अधिक पैसा बिहार को दिया है बिहार में जितने पुल और सड़क बन रहे हैं जितने बड़े-बड़े प्रोजेक्ट बन रहे हैं वो पैसा किंद्र सरकार दे रही है ऐसी सिती में विशेश राजी का दर्ज़ा कहा माईने रखता है विशेश राजय के दर्जे में हम भाही करते हैं जो हम चाहते हैं, दोनों की तुलना करें तो आज विशेश राजय से अधिक पैसार राजय को मिल रहा है मामा ने भांजे को अकात में रहने की दी नसीहत तेजस्त्वी आदव की शादी ना हुई मानो लालो परिवार ही दो धरों में बढ़ गया है जहां एक तरफ परिवार में खुशी है तो अंतर जातिय विवाह के कारण मामा ने भांजे कारण है कि तेजस्त्वी की शादी को लेकर लगातार बयान दे रहे है वहीं हाली में तेशप्ताप यादव ने पजामे से बाहर नहीं आने की नसीहत दी थी तो अब उन्होंने कहा है कि तेशप्ताप को भे समझा दूँगा कि मैं क्या चीज हूँ इतना ही नहीं उन्होंने तेश पृता प्यादव को औकात पिरहने की नसिहर दी है साथी साथ जीते जी लालो परिवार के सामने नहीं जाने की कसम भी खाई है पीएम मोधी का ट्विटर अकांट हुआ है प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी के ट्विटर अकाउंट पर नजर देश के साथ साथ विदेश तक रहती है क्योंकि P.M. मोधी का ट्वीट बेहदी घहिमाना जाता है इसे ट्वीट किया गया कि भारत ने विटकोइन को आधिकारिक रूप से कानुनी मानिता ने है और ने एक ट्वीट में दावा किया गया कि भारत ने आधिकारिक तोर पर 500 BTC खरीद लिये हैं और उन्हें अपने निवासियों के बीच वितृत कर दिया है और इस सम्मन्द में एक लिंक साजा की गई चैश्याला कि गौण करने की बाद ये रही की उन्हें यह ट्वीट किया ही नहीं बलकि उनका अकाउंट हैक कर लिया गया था चॉसके बाद ही पीम Μोदी के ट्विटर अकाउंट के हैक होने की खबर से हरकम्प बच गया बाद में प्रधान मंतरी बादी कारियाले तोब ये नाम जरूर आता है 12 दिसंबर 181 को चंडीगर में जन्मे युवराद सिंग आज यानी 12 दिसंबर 2020 को अपना 46 वा जन्म दिन बना रहे हैं लेकिन क्या आप जानते हैं कि उन्हों ने इंटरनाशनल क्रिकेट के इतिहास में सब से तेज अर्धिश्र तक जड़ने का काम क्या है सिकसर किंग के नाम से फेमस युवराद सिंग ने लंबे समय तक देश के लिए क्रिकेट खेलिया और वो सफल भी रहे हैं हलाकि कैंसर के कारण वो कई साल इंटरनाशनल क्रिकेट से दूर जरूर है लेकिन बात में उन्होंने बापसी की थी और फिर से वो टीम का हैस्ता ब इसके लावा मारी टीम को और भी लोगों के जवाब अच्छे लगे हैं मगर समय क्या भाव के कारण हम उनका नाम नहीं ले पाए लेकिन आप हुमारे सवालों का जवाब देते रहे हम कल आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल क और आज का सवाल कुछ इस प्रकार है आपके नुसार मौसम में बदलाव के साथ क्या आपके इलाके में भी असर पड़ा है अपने जवाब में कॉमेंट करके ज़रूर बताए इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही बिहार की बड़ी खबरों से अबडेटेटे रहने के ल को सब्सक्राइब करें और बल आइकान दबाना ना भूलें धन्यवाद